हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने YouTube channel success real notes में। फ्रेंड्स, आज हमारा UP triple S C PET का एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, भारत का राजनीतिक भूगोल, जो कि भूगोल का टॉपिक है। तो इसको हम कवर करेंगे। इससे हर एग्जाम में एक से दो प्रश्न पूछे ही जाते हैं। UP triple S C PET में तो पूछे ही जाएंगे, हर एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो फ्रेंड्स, आप यह वीडियो पूरा देखें, अच्छे से देखें और बिल्कुल एक एक चीज़ें आपको जो है समझ समझनी है, जो समझने वाली चीज़ें समझनी है और जो रटने वाली है वो रट लेनी है। उससे पहले फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर, कर लें, क्योंकि फ्रेंड्स हम आप लोगों के लिए इतनी मेहनत करते हैं तो आप मात्र एक सेकंड में चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो को लाइक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा यही बनता है, भारत पृथ्वी के उत्तर पूर्वी गोलार्ध में जो है आठ डिग्री चार मिनट से सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश है और इसका पूर्वी देशांतर कितना है? पूर्वी देशांतर अड़सठ डिग्री सात मिनट से सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर के मध्य स्थित है। ठीक है, मोस्ट इम्पोर्टेंट है, आपको अच्छे से रट लेना। अब आप इसे कैसे याद करेंगे? अब आप इसे मान लो आप इसे ऐसे नहीं याद कर पाते हैं, जो लोग याद कर लें उनके लिए बहुत ही अच्छी बड़ी बात, जो नहीं याद कर पाते हैं वो ध्यान रखें, उत्तरी अक्षांश जो है चौरासी से तीन सौ छिहत्तर है और उससे पहले एक अंक पहले, जैसे छः है, छः के एक अंक पहले डिग्री लगा है आपको, बस चौरासी से तीन सौ छिहत्तर उत्तरी अक्षांश है और पूर्वी देशांतर कितना है? छः सौ सत्तासी से सत्तानवे पच्चीस, कितना है? छः सौ सत्तासी से सत्तानवे पच्चीस। यहाँ पर भी एक अंक बाद डिग्री लगी है, लेकिन आखिरी वाले में ध्यान रखना है कि दो अंकों बाद डिग्री लगी है। ठीक है, छः सौ सत्तासी से सत्तानवे पच्चीस, आप इस तरीके से याद कर सकते हैं और आपको याद भी रहेगा। और भारत का भौगोलिक क्षेत्रफल मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट है, या तो हर पेपर में बार बार पूछा ही जाता है। आपको लाखों में नहीं याद रखना, आपको इस प्रकार से याद रखना है। बत्तीस सत्तासी दो सौ तिरसठ वर्ग किमी भारत का भौगोलिक क्षेत्रफल कितना है? बत्तीस सत्तासी दो सौ तिरसठ वर्ग किमी। अगर आप इसे भी भूल जाते हैं तो फ्रेंड्स आपको कुछ भी नहीं करना है। एक बहुत ही ज़बरदस्त ट्रिक है। भारत का जो क्षेत्रफल है उसका टोटल योग जोड़ने पर इन सभी को इकतीस आता है। ठीक है, ध्यान रखना, जिस किसी जो ऑप्शन होंगे आपके वहाँ पर आप वहाँ पर आप उन सभी को जोड़ लीजिए, जिसका योग योग जो, जो योग है वह अगर इकतीस आ जाए तो वही भारत का भौगोलिक क्षेत्रफल होगा। और आप इसे पहले बात ऐसे ही याद कर सकते हैं कि बत्तीस सत्तासी दो सौ तिरसठ वर्ग किमी। ठीक है, और जो कि विश्व के कुल क्षेत्रफल का कितना है, मोस्ट मोस्ट इम्पोर्टेंट है। यह भी प्रश्न बहुत पूछा जाता है कि भारत का क्षेत्रफल विश्व के क्षेत्रफल का कुल कितना प्रतिशत है, तो दो पॉइंट तैंतालीस प्रतिशत है। कितना है? दो पॉइंट तैंतालीस प्रतिशत। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व में जो है कौन सा स्थान है, तो क्षेत्रफल की दृष्टि से जब पूछा जाए तो भारत का विश्व में जो है सातवां स्थान है। मोस्ट मोस्ट इम्पॉर्टेंट है।
भारत का विश्व में सातवां स्थान है। और अगर जनसंख्या की दृष्टि से पूछा जाए भारत का विश्व में कौन सा स्थान है तो दूसरा स्थान है, पहले नंबर पर चीन है। और क्षेत्रफल की दृष्टि से जो है सब यहाँ पर देख लेते हैं फ्रेंड्स, क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे प्रथम स्थान पर कौन सा देश है तो रूस है। ठीक है, जहाँ भी बहुत, बहुत ही प्रश्न पूछा जाता है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से जो है विश्व में प्रथम स्थान पर कौन सा देश है तो रूस है। और भारत का स्थान पूछा जाए क्षेत्रफल की दृष्टि से तो सातवें स्थान पर है। और बाकी ये नहीं पूछे जाते हैं, आप एक बार पढ़ सकते हैं। दूसरे नंबर पर कनाडा आता है, तीसरे नंबर पर चीन और जो है चौथे नंबर पर संयुक्त राज्य अमेरिका, फिर ब्राज़ील आता है, फिर ऑस्ट्रेलिया छठवें नंबर पर आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा बनता है कि जनसंख्या के दृष्टिकोण से यह विश्व का दूसरा सबसे बड़ा देश है। देखिए पहला चीन है, ये मैं आपको बात पहले ही बता चुका हूँ, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर जनसंख्या की दृष्टि से पूछा जाए तो दूसरा स्थान है, और अगर क्षेत्रफल की दृष्टि से पूछा जाए तो जो है सातवां स्थान है भारत का। नेक्स्ट है हमारा कि भारत का उत्तम से दक्षिण तक विस्तार, बिल्कुल आपको रट लेना है। उत्तर से दक्षिण तक का विस्तार कितना है? बत्तीस चौदह, बत्तीस चौदह किलोमीटर है, तीन हज़ार दो सौ चौदह किलोमीटर है उत्तर से दक्षिण तक। और पूर्व से पश्चिम तक कितना है? उनतीस तैंतीस। आपको ऐसे याद रखनी है, संख्याएँ याद रखोगे तो याद हो जाती हैं। उनतीस तैंतीस किलोमीटर है पूर्व से पश्चिम तक। Next question most most important है, भारत की स्थलीय सीमा की लंबाई बहुत ही पूछी जाती है। स्थलीय सीमा की लंबाई जब भी पूछी जाए तब कितनी है? पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर। कितनी है? पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर भारत की स्थलीय सीमा की लंबाई है। और इसके तटीय भाग की लंबाई अगर पूछी जाए, कंफ्यूज मत होइएगा, जब पूछा जाए तटीय भाग की लंबाई तब आ जाएगी हमारी पचहत्तर सौ सोलह पॉइंट छः किलोमीटर, यानी कि सात हज़ार पाँच सौ सोलह पॉइंट छः किलोमीटर तटीय भाग है। पचहत्तर सौ सोलह आपको ध्यान रखना है तटीय भाग की लंबाई। स्थलीय सीमा पंद्रह दो सौ, मतलब तटीय भाग का डबल हो जाता है, आपको इतना ध्यान रखना है, तटीय भाग का डबल स्थलीय सीमा हो जाएगी। और तटीय तटीय भाग जो है स्थलीय सीमा का आधा है, आप इस तरीके से भी याद कर सकते हैं। और यह भी प्रश्न पूछा जाता है कि भारत के किस राज्य की तटीय सीमा सबसे लंबी है, तो फ्रेंड्स गुजरात राज्य की तटीय सीमा सबसे लंबी है, मोस्ट मोस्ट इम्पोर्टेंट है। किस राज्य की तटीय सीमा सबसे लंबी है? गुजरात राज्य की तटीय सीमा सबसे लंबी है। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन बनता है कि भारत के पड़ोसी देशों के साथ सबसे लंबी स्थलीय सीमा किस देश के साथ बनती है, तो वह बांग्लादेश के साथ बनती है। मोस्ट इम्पॉर्टेंट, किस देश के साथ बनती है? सब भारत के पड़ोसी देशों में सबसे जो स्थलीय सीमा है सबसे लंबी जो है तट।
सीमा या बांग्लादेश के साथ बनती है, मोस्ट इम्पोर्टेंट। उसके बाद चीन के साथ बनती है, फिर पाकिस्तान, फिर नेपाल, म्यांमार, भूटान और सबसे कम जो है सीमा रेखा किसके बीच है? अफगानिस्तान। सबसे बड़ी पूछी जाए स्थलीय सीमा किसके, किस देश के साथ लगती है तो बांग्लादेश आंसर हो जाए। सबसे छोटी स्थलीय सीमा भारत के पड़ोसी देशों में किस देश के साथ लगती है तो आंसर हो जाएगा हमारा अफगानिस्तान। और फ्रेंड्स यह सारे जो देश हैं ये भारत के पड़ोसी देश हैं। आपको जो चैप्टर है सामान्य जागरूकता का भारत के पड़ोसी देश, उसमें यह मैंने अच्छे से बिल्कुल समझाया था। तो ठीक है, यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा बनता है कि भारत की जलीय सीमा समुद्री सीमा से संबद्ध देश कितने हैं। ठीक है, जलीय सीमा से जो है समुद्री सीमा से संबद्ध देश कितने हैं तो सात देश हैं। नंबर एक पे कौन है? पाकिस्तान, दूसरा है मालदीव, तीसरा है श्रीलंका, चौथा है बांग्लादेश, पांचवा है म्यांमार और छठा है थाईलैंड और सातवां है इंडोनेशिया। ठीक है, कितने देश हैं जलीय सीमा से लगे हुए? सात देश हैं। आपको अच्छे से बिल्कुल याद कर लेना है। और अगर पूछा जाए हमारा यहाँ पर कि तटीय सीमा स्थलीय सीमा से लगे हुए देशों की संख्या कितनी है तो एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात देश हमारे जो हैं वो स्थलीय सीमा से भी लगे हैं और सात देश हमारे जलीय सीमा से भी लगे हुए हैं। लेकिन आपको यहाँ पर इनके सारे नाम याद रखने हैं। पाक जलीय सीमा के Pakistan, Maldives, Sri Lanka, Bangladesh, Myanmar, Thailand, Indonesia. ठीक है, आपको ये दो चार बार पढ़ेंगे आपको नाम याद हो जाएंगे। नेक्स्ट जो है चलते हैं, भारत की जल एवं स्थल सीमा से संबद्ध देश, मतलब ये दोनों में है, जल और स्थल सीमा से संबद्ध देश बांग्लादेश, म्यांमार और पाकिस्तान, इनकी जल और स्थल दोनों की सीमा लगती है। ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। कर्क रेखा मुख्यतः भारत के लगभग मध्य भाग व आठ राज्यों से होकर गुजरती है। नंबर एक तो यही पूछा जाता है कि कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है, तो आठ राज्यों से होकर गुजरती है। ठीक है, या कि, किन किन राज्यों से होकर गुजरती है? राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, गुजरात, त्रिपुरा, मिजोरम, या आठों राज्यों के नाम हैं जिनसे कर्क रेखा होकर गुजरती है। और इसकी मैं फ्रेंड्स आपको ट्रिक भी जो है बता दूंगा, गमछा छार मित्र पर इसकी ट्रिक है, वो शॉर्ट वीडियो में आपको मैं प्रोवाइड करा दूंगा, जिससे कि आपको आठों राज्यों को याद, नाम याद करने में आसानी रहेगी। ठीक है, कर्क रेखा कितने राज्यों से गुजरती है? आठ राज्यों से। एक एक पॉइंट आपको धीरे धीरे बिल्कुल समझा रहे हैं फ्रेंड्स। भारत का सबसे दक्षिणी बिंदु कौन सा है? बहुत ही पूछा जाता है। सबसे दक्षिणी बिंदु कौन सा है? इंदिरा पॉइंट। दक्षिणी बिंदु कौन सा है फ्रेंड्स? इंदिरा पॉइंट। और यह कहाँ स्थित है? तो यह ग्रेट निकोबार द्वीप में स्थित है। कहाँ पर है? यह ग्रेट निकोबार द्वीप में स्थित है। भारत के सबसे उत्तरी बिंदु का क्या नाम है? ठीक है, मोस्ट इम्पॉर्टेंट है ये सारे पॉइंट जितने मैं बता रहा हूँ, इसीलिए मैं आपको यह धीरे धीरे पढ़ा रहा हूँ। ठीक है, यहाँ पर क्या है? उत्तरी बिंदु इंदिरा काल कहा जाता है। उत्तरी बिंदु का नाम क्या है? इंदिरा काल, जो कि लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश में पड़ता है। भारत और चीन की सीमा को क्या कहते हैं? मोस्ट मोस्ट इम्पॉर्टेंट। तो मैकमोहन, भारत और चीन के बीच में जो सीमा रेखा है वो कौन सी है? मैकमोहन। अब आपको ऐसे ध्यान रखना है कि भारत और चीन की दोस्ती कौन करवाते हैं? मोहन करवाते हैं भारत और चीन की दोस्ती, मोस्ट इम्पॉर्टेंट। और भारत और अफगानिस्तान के बीच में जो है कौन सी सीमा रेखा है? तो यहाँ पर डूरंड रेखा। यहाँ पर फ्रेंड्स ये थोड़ा बुक में यहाँ पर गड़बड़ दिया है। अब यह जो है पाकिस्तान, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच हो गई है। ठीक है, आपको ध्यान रखना है पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में डूरंड रेखा हो गई। पहले थी भारत और अफगानिस्तान के बीच में, लेकिन वर्तमान में यह पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में डूरंड रेखा हो गई है। तो आपको इसको भी अच्छे से याद रखना है। नेक्स्ट हमारा भारत और पाकिस्तान के बीच की जो रेखा है उसे रेड क्लिफ कहते हैं। अब आपको ऐसे ध्यान रखना है कि भारत और पाकिस्तान के बीच में जो है रेड लाइन बना दी गई है, क्योंकि पाकिस्तान जो है हमेशा कुछ ना कुछ कर, करता रहता है घुसपैठ तरीके से, तो इसीलिए बीच में एक रेड लाइन बना दी गई है, उसको कोई भी क्रॉस नहीं कर सकता है। तो रेड क्लिफ रेखा किसके बीच हो जाएगी? भारत और पाकिस्तान के बीच। और दक्षिण में श्रीलंका भारत से है पाक जलसंधि तथा मन्नार की खाड़ी द्वारा अलग होती है। ठीक, श्रीलंका किससे अलग होता है? पाक जलसंधि। पाक या भी पूछा जाता है कि पाक जलसंधि किसको अलग करती है, तो पाक जलसंधि जो है भारत और श्रीलंका को अलग करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा यह बनता है कि भारत में कुल कितने राज्य हैं, तो आपको याद रखना है भारत में कुल 28 राज्य हैं और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। ठीक है, भारत में अंतर्राष्ट्रीय सीमा वाले अंतर्राष्ट्रीय सीमा वाले राज्य कितने हैं? मोस्ट इम्पॉर्टेंट 16 राज्य हैं और 2 केंद्र शासित प्रदेश हैं अंतर्राष्ट्रीय सीमा वाले। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की कुल जनसंख्या कितनी है? एक अरब इक्कीस करोड़ लगभग। कितनी? एक अरब इक्कीस करोड़। और भारत में लिंगानुपात मोस्ट इम्पॉर्टेंट, या तो आपको बिल्कुल ही मालूम ही होना चाहिए, 943 है भारत का लिंगानुपात। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में जनसंख्या का घनत्व भी मालूम होना चाहिए, 382 वर्ग किलोमीटर है भारत की जनसंख्या का घनत्व।
नेक्स्ट हमारा है कि यहाँ पर पूछा जाता है भारत का प्राचीन नाम क्या था, बहुत बार पूछा जाता है। तो भारत का प्राचीन नाम आर्यावर्त, जम्मू द्वीप और भारतवर्ष, हिंदुस्तान, इंडिया, ये सब भारत के प्राचीन नाम थे। और भारत की राजधानी क्या है? नई दिल्ली है, सभी को मालूम होगा। और भारत का क्या है? भारत जो है ये एक संघीय राज्य है। क्या है? भारत एक संघीय राज्य है जिसमें राज्य अपनी इच्छा से अलग नहीं हो सकते हैं। और भारत की राष्ट्रीय नदी कौन सी है? गंगा, मोस्ट इम्पॉर्टेंट। भारत का जलीय जीव कौन सा है? डॉल्फिन। आपको यह भी जो है अच्छे से याद रखना है। तो फ्रेंड्स, यह था हमारा भारत का राजनीतिक भूगोल। इससे इतने ही प्रश्न बनते हैं। अगर आप इतना पढ़ लेते हैं तो आपके दो एक से दो नंबर जो है पेट में पक्के हो जाएंगे। इससे एक से दो नंबर का पूछा ही जाना है। और फ्रेंड्स, बाकी भी पेट के टॉपिक आपको सभी कवर कराए कराए जाएंगे। अगर आप किसी स्पेशल टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में करके बता सकते हैं, हम आपको उस टॉपिक पे वीडियो बना के दे देंगे। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।